बिल्ली के मुखमंत्री अर्विंद केजरिवाल को एडी ने गिरफतार कर लिया है। गिरफतारी की खबर पाते ही आम आदमी पार्टी के कारकरताओं ने केंद सरकार विरोधी नारे बाजी शुरू कर दी जिसके बाद पुलिस ने कई आम आदमी पार्टी कारकरताओं को गिरफतार कर लिया है। आरवेंथो टी, आरवंधो केजरीवाल जी को अरेस्ट कर लिया है, यह बिल्कुल साफ था, जितनी भारी संख्या में पुलीस आई जितनी भारी संख्या में पैरा मिलिटरी फोर्स यहां पे स्टेशन थे कि आज E.D. अर्विंद केजरिवाल जी को अरेस्ट करने के लिए आ रही है अर्विंद केजरिवाल का अरेस्ट भारतिय जंता पार्टी की और प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी जी की एक राजनेतिक साज़िश है प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी जी को अगर किसी एक नेता से डर लगता है तो वो नेता अर्विंद केजरिवाल है दो साल में जब से इस केस का इन्वेस्टिगेशन चल रहा है दो साल में एक रुपे की भी रिकावरी ना ED ना CBI कर पाई है 500 से जादा अफसर इस केस में लगे हुए थे 1000 से जादा रेड्स हुए आम आदनी पार्टी के नेताओं के घर, मंत्रियों के घर, उनके आफिसेज में हर जगा रेड्स हुई लेकिन उसके बावजूद एक रुपेया आज तक नहीं मिला है तो आज लोकसभा का चुनाव अनाउंस होने के बार अर्विंद केजरीवाल का अरेस्ट एक राजनेतिक साजिश है लेकिन मैं प्रधान मंत्री नरेंदर मोती जी को कहना चाती हूँ के अर्विंद केजरीवाल सिर्फ एक इनसान नहीं है अर्विंद केजरीवाल एक विचार है अगर आपको लगता है के एक अर्विंद केजरीवाल को गिरफतार करके आप इस विचार को खतम कर सकते हो तो आपको गलफ लगता है अर्विंद केजरीवाल जी दिल्ली के मुख्यमंतरी थे दिल्ली के मुख्यमंतरी है और दिल्ली के मुख्यमंतरी रहेंगे हमने शुरू से स्पर्ष्ट किया है कि अगर जरूरत पड़ेगी तो अर्विंद केजरीवाल जी जेल से सरकार चलाएंगे कोई भी ऐसा कानून नहीं है जो उन्हें जेल से सरकार चलाने से प्रोहिबिट करता है उनका कोई कन्विक्शन नहीं हुआ है उनका कोई कन्विक्शन नहीं हुआ है वो ही दिल्ली के मुख्यमंतरी रहेंगे ये लडाई चलती रहेंगी अर्वंद केजरिवार जी ने लिया है और डिली के मुक्यमंतरी रहेगे यह बिल्कुल साफ है और यह बिल्कुल फष्ट है इस में कोई दो राय नहीं है हम बिल्कुल Supreme Court हुचा हुचाथ है Supreme Court हमने Case File कर दिया है अर्विंज केजरीवाल के अरेस्ट को कोच करने का केस सुप्रीम कोड में फाइल कर दिया है अभी उसकी अर्जिंट मेंशनिंग के लिए हमारे वकीस सुप्रीम कोड जा रहे हैं हम ये डिमांड करेंगे कि आज इगाद को ही इस केस की सुनवाई होगा